FRIENDS STUDY CIRCLE channel में। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जिन स्टूडेंट के UPPCL EXECUTIVE ASSISTANT के एग्ज़ाम अभी होने बाकी हैं, यानी कि अभी 24-25 तारीख के बाद जो भी एग्ज़ाम है, अभी तो आज का डेट जो है 23 है, और 23 के बाद जो भी एग्ज़ाम देने वाले हैं स्टूडेंट, उनके लिए कुछ ज़रूरी टॉपिक मैं बताना चाहता हूं जिससे आप एग्ज़ाम में अपना बेहतर प्रदर्शन कर सकें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आपने चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपको इस तरह से रिलेटेड कंटेंट जो है मिलते रहेंगे। कोई भी जानकारी होगी यदि आप कमेंट बॉक्स में करेंगे तो उसके बारे में भी बता दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए बताते हैं। और जैसा कि मैं इसके पहले वाले वीडियो में अपना जैसा कि पेपर मैंने दिया था उसके बारे में अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर किया हूं, तो वहां से आप एक आइडिया लगा सकते हैं किस तरह से एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे गए थे। उसमें मैंने ये बताया है कि किस तरह से एग्ज़ाम पूछे गए थे, कैसा पेपर हुआ था, इस तरह का। और इस वीडियो में हम आपको बताना चाहूँगा कि क्या अभी आप जैसे भी 2 4 10 घंटे आपके पास समय है तो आप क्या देख सकते हैं जिससे आप एक थोड़ी सी आपकी जो अप्रोच है वो सही हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। इस बार दोस्तों जो भी स्टूडेंट फेल होंगे वो सबसे ज़्यादा कंप्यूटर में ही होंगे, क्योंकि सभी स्टूडेंट ये सोच रहे थे कि 50 क्वेश्चन है और 50 में 20 नंबर लाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन दोस्तों मैं आपको इस बार बता देना चाहता हूं कि पिछले साल के अकॉर्डिंग आप प्रीवियस ईयर पे पूरी तरह से डिपेंड मत रहिएगा, क्योंकि प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग बिल्कुल इस बार पेपर जो है चेंज कर दिया है। और इस बार आपको कंप्यूटर में क्या पढ़ के जाना है, एक बार यदि आपके पास समय है, मान के चलिए एक दिन दो दिन जो भी समय है, आप प्रैक्टिकली यदि आपके पास पीसी होगा या लैपटॉप होगा तो एक बार ज़रूर इस चीज़ को देख लीजिएगा, ठीक है, ठीक है। क्योंकि बीस क्वेश्चन लाना इम्पॉर्टेंट है। 20 क्वेश्चन यदि आप 20 नंबर नहीं लाते हैं तो फिर आप फेल होंगे। और दूसरी चीज़, आप ये पहले चीज़ तो देख लीजिए कि कंप्यूटर में आपको क्या पढ़ना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा इसी में से क्वेश्चन उठाया था, एम एस ऑफिस से ही उठाया था। जैसा कि एम एस वर्ड होता है, एक्सेल होता है, एक्सेल देख लीजिएगा 365 उसमें लिखा था, तो जो हमें लगता है कि लेटेस्ट वर्जन है, मैं तो 365 देखा नहीं, तो इसकी वजह से मैं आपको बता देता हूँ कि कुछ जो चेंजेस होते हैं न्यू वर्जन में, तो उस चीज़ को ही एग्ज़ाम में पूछा जा रहा है। पावर पॉइंट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेंगे, और ऐसा नहीं है वन लाइनर टाइप के क्वेश्चन बिल्कुल नहीं पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन ऐसे पूछे जा रहे हैं जैसे कि मान लीजिए कि ये पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन, चार ऑप्शन दे रहा है, लेकिन दो दो आपको वाक्य वाक्य दे रहा है कि पूछ रहा है कि पहला सही है कि दूसरा सही है, दूसरा सही है कि तीसरा सही है, एक या दो, दो या तीन, इस तरह से। जैसे मान लीजिए आपको एम एस ऑफिस में पूछना है तो पूछ देगा कि कहाँ पे आपको जाकर, जैसे कि मान लीजिए सेव करना है तो कहाँ पे आप जाएंगे, फिर आप होम बटन पे क्लिक करेंगे, होम बटन के पास किस किस जगह पे जो है कि आप फाइल को सेव कर सकते हैं, इस तरह से रिलेटेड क्वेश्चन वो अपने अकॉर्डिंग बनाया हुआ है। फिर पूछ रहा है कि पहले के अकॉर्डिंग भी सेव कर सकते हैं कि नहीं, दूसरे के अकॉर्डिंग भी सेव कर सकते हैं कि नहीं, या फिर पहले दूसरा दोनों नहीं है, इस तरह से क्वेश्चन पूछ रहा है। तो प्रैक्टिकली आपके पास नॉलेज होगा, ऐसा नहीं है कि आप कंप्यूटर का बुक पढ़ के और आप इस एग्जाम को दे सकते हैं, बिल्कुल नहीं, प्रैक्टिकली आपके पास नॉलेज होनी चाहिए। यदि आप प्रैक्टिकली आप प्रैक्टिस किए हैं तो इसमें से जो एम एस ऑफिस, वर्ड और एक्सेल के क्वेश्चन है, पावर पॉइंट के क्वेश्चन है, तो मान कर चलिए कि यहाँ से 30-35 क्वेश्चन आपको मिलेंगे, सीधे सीधे यहीं से मिलेंगे। और कुछ लेंदी क्वेश्चन भी होंगे, कुछ ऐसे भी होंगे जिसे देखते हैं आप कर सकते हैं। दो चार क्वेश्चन तो ऐसे होते ही हैं, लेकिन उनसे बेड़ा पार होने वाला नहीं है, क्योंकि जब तक आप 35 प्लस नहीं करेंगे तो आप सेटिस्फाइड नहीं होंगे, ठीक है। और दूसरी चीज़ कोशिश ये कीजिएगा कि ऐसा आपको लगता है कि मुझे एग्जैक्ट 20 आ रहा है तो 20 पे एग्जैक्ट छोड़िएगा मत, क्योंकि 10-12 क्वेश्चन जरूर रिस्क लीजिएगा। हो सकता है दो चार क्वेश्चन उसमें सही हो जाएं तो आप 20 प्लस ही रहें। 20 के अंदर यदि पॉइंट फाइव से ही, पॉइंट टू फाइव से ही बाहर होते हैं तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो इस वजह से कंप्यूटर में ये देख लीजिएगा, इंटरनेट ईमेल में देख लीजिएगा, इंटरनेट में ईमेल से पूछा जा रहा है। बाकी टॉपिक आप देखते रहिए, ऐसा नहीं है कि मैं ये दावा नहीं कर रहा हूँ कि इस टॉपिक को ही देखकर जाइए और टॉपिक से पूछ नहीं सकता, लेकिन ये जो टॉपिक है ऑफिस, वर्ड, एक्सेल, यहाँ से ज़्यादातर क्वेश्चन आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। ये तो एकदम समझ लीजिए किसी का भी जो भी एग्जाम दे के स्टूडेंट निकल रहे हैं, किसी भी चैनल पे देख सकते हैं वहाँ के रिव्यू से कि यहीं से क्वेश्चन ज़्यादातर पूछा जा रहा है। और आयोग जैसा कि पूरी कोशिश कर रहा है कि लड़के जो है ज़्यादा से ज़्यादा कंप्यूटर में ही फेल हो जाएं, इस तरह से कंप्यूटर के क्वेश्चन को प्रिपेयर किया गया है। दूसरी चीज़, लड़के जो हैं, जो भी स्टूडेंट्स हैं, वो सोच रहे हैं कि हिंदी में क्या है और हिंदी तो आसानी से हो जाएगा, 55 क्वेश्चन है, लेकिन जो 55 नंबर वो देगा उसमें वो अपने अकॉर्डिंग इस तरह से क्वेश्चन को सेट किया है कि यदि आप 35 प्लस सही सही कर ले जा रहे हैं तो बहुत ही अच्छी तैयारी है, बहुत ही अच्छी पकड़ है, ठीक है। जैसा कि मेरा एग्जाम 24 को मॉर्निंग शिफ्ट में, यानी पहले दिन ही पहले शिफ्ट में पड़ गया था, तो उसमें जैसा कि जो क्वेश्चन सबसे ज़्यादा जो उठाया गया था वो लोकोक्ति और मुहावरे से क्वेश्चन उठाया गया था। किस तरह का था मैं पहले वीडियो में बता दिया हूँ कि सेंटेंस बनाकर दिए गए थे और पूछा गया था कि एक गलत है, जैसे वाक्य प्रयोग में ही वो लोकोक्ति मुहावरे पूछ रहे हैं और एक गलत है और तीन सही है, तो उसमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग पूछ रहे हैं कि कौन सा गलत है, ठीक है। या फिर ऐसे पूछ दे रहे हैं कि कौन इसमें फिट बैठ रहा है, ठीक है, जो लोकोक्ति मुहावरे है चारों में से कौन एक फिट बैठ रहा है इसको बताइए। और आपको ऐसा नहीं है कि बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं आदित्य पब्लिकेशन की बुक लेकर पढ़े हैं, ज़्यादातर स्टूडेंट, तो उससे बेड़ा पार बिल्कुल नहीं होने वाला है। आपके पास यदि टाइम है तो थोड़ा सा समय दे दीजिए। पी एन पांडे की बुक है मोटी सी सामान्य हिंदी की, उसको जरूर देख लीजिएगा। उसमें वाक्य शुद्धियाँ जो है उसमें बहुत ज़्यादा दिए गए हैं, फिर लोकोक्ति मुहावरे बहुत ज़्यादा दिए गए हैं। वहीं से ही यदि आपके पास एक दिन भी समय हो तो वहाँ से एक बार देख लीजिए, क्योंकि एक बार देख लेंगे तो इस टाइम जो पढ़ेंगे आपके दिमाग में रहेगा और ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं, ठीक है। अनेकार्थी शब्द भी पूछ रहा है, पर्यायवाची भी पूछेगा, और रस छंद अलंकार जैसा कि मेरे शिफ्ट में नहीं था तो मेरे हिसाब से शायद ही पूछे, और देख लीजिएगा। लेकिन आप पढ़िएगा, सारी चीज़ें पढ़िएगा, लेकिन इस टॉपिक को जरूर देख लीजिएगा स्पेशली, ठीक है। वाक्य शुद्धि से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन, लोकोक्ति मुहावरे ज़्यादा क्वेश्चन, अनेकार्थी, तत्सम तद्भव, पर्यायवाची, विलोम, ठीक है, इन सबसे ज़्यादा था। एक दो क्वेश्चन मान के चलिए कारक और से पूछ सकता है, ठीक है। और कुछ सेंटेंस ऐसे बना के दे रहे हैं जिसमें पूछ रहा है कि लिंग के या फिर कर्ता के अकॉर्डिंग जो है इसमें त्रुटि कौन सी है, इस तरह से पूछेंगे। और क्वेश्चन जो है टाइम टेकन नहीं, बड़ा बड़ा है, पढ़ेंगे तो आपको समय लगेगा, समझने में समय लगेगा, और वही ये आयोग चाह रहा है। तो दूसरी चीज़, आप तो पहली चीज़ जो बड़े बड़े क्वेश्चन हैं उन सबको स्टार्टिंग में आप ध्यान मत दीजिएगा, पहले छोटे छोटे क्वेश्चन जैसे तत्सम तद्भव है उनमें देखिएगा कौन सही है कौन गलत है, उसको आगे बढ़िएगा। मतलब आप पचपन क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं, कम से कम पच्चीस तो एग्जैक्ट तुरंत सही कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद जो भी बचेंगे क्वेश्चन उनको फिर दोबारा रिपीट करिएगा और एक टाइम टेकन के हिसाब से इस चीज़ को अटेम्प्ट कीजिएगा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं इंग्लिश में। हिंदी में जैसा कि मैंने बता दिया, और इंग्लिश की बात कर लेते हैं तो सिनोनिम्स एक दो क्वेश्चन मिलेंगे, दो से तीन क्वेश्चन। मतलब इंग्लिश का जैसा मेरे शिफ्ट में जो पोर्शन था वो ठीक ठाक था, इंग्लिश में ऐसा नहीं कह सकते कि बहुत ज़्यादा घुमाया था, लेकिन हाँ जैसे कि फिगर ऑफ स्पीच ये सोच रहे होंगे तीन चार क्वेश्चन मिलेगा तो मेरे शिफ्ट में नहीं मिला था, और हो सकता है कि आने वाले शिफ्ट में पूछ सकता है, इसका मैं दावा नहीं कर पाऊंगा कि नहीं आएगा, ठीक है। तो पढ़ना तो है ही, आपको ओवरऑल सारी चीज़ें पढ़ना है, लेकिन किस क्वेश्चन को ज़्यादा वेटेज दे रहा है, कौन क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है, ये तो आयोग के ऊपर डिपेंड है। अब ध्यान किस पे देना है, एक तो फिल इन द ब्लैंक्स आपसे पूछेगा जिसमें आपको प्रीपोजिशन सही फिट है कि नहीं, कौन सा लगेगा, बट लगेगा, ऑन इनटू लगेगा, एट लगेगा, क्या लगेगा, ये सब पूछ रहा है। फिर पैसेज दे रहा है, पैसेज में आपको जैसा क्वेश्चन आंसर निकालना रहता है वो, और दूसरी चीज़ एक पैसेज और देगा जिसमें फिल इन द ब्लैंक्स रहेंगे, ठीक है। तो ये दोनों पैसेज आपको चार चार नंबर के मिलेंगे। दूसरी चीज़ इडियम फ्रेजेस मिलेंगे, एक दो क्वेश्चन जरूर मिलेंगे, वन वर्ड सब्स्टिट्यूट भी मिल जाएगा दो तीन क्वेश्चन। उसके बाद सेंटेंस अरेंजमेंट दे रहा है, जैसे पी क्यू आर या सी जी एल एस एस सी में देता है तो इसमें भी देंगे, और बड़े बड़े सेंटेंस होंगे तो उसको आपके अपने समझ के अनुसार जैसा कंसेप्ट जैसा आपका क्लियर रहेगा उसी के अकॉर्डिंग आपको उसको अरेंज करना, तो वो ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है, तो वो आप कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ इंग्लिश में एक चीज़ और पूछ रहा है, फिगर ऑफ स्पीच, इसमें मेरे शिफ्ट में नहीं पूछा था, हो सकता है कि आ जाए या फिर ना आए, इसके बारे में नहीं बता सकते। लेकिन एक चीज़ और है कि जैसे चार सेंटेंस दे रहा है और कह रहा है कि आ, पांच सेंटेंस देगा और कहेगा कि एक जो है इनमें से संबंधित नहीं है, ठीक है। जैसे मान लीजिए किसी के बारे में बता रहा है तो चार तो उससे रिलेटेड हैं, लेकिन एक नहीं है, कह रहा है जो नहीं है उसी को छांट दीजिए, ठीक है। इस तरह से इसमें इंग्लिश में पूछा गया था। तीन चार क्वेश्चन पांच क्वेश्चन ऐसे मिल सकते हैं। तो देखिएगा, ध्यान दीजिएगा। और इस तरह से यदि आप, पहली चीज़ तो ये है कि जो नए स्टूडेंट होंगे थोड़ा सा उनको ये पेपर टफ लग सकता है, लेकिन पुराने हैं, प्रैक्टिस है, सीजीएल की तैयारी है, बैंक की तैयारी है, तो उनके लिए थोड़ा सा इंग्लिश आसान लगेगा, लेकिन नए स्टूडेंट के लिए थोड़ा सा दिक्कत कर सकता है। तो बिल्कुल आप ध्यान उसी उसी क्वेश्चन को देंगे जो आसानी से पहले हो जाएं। पहले तो आप कोशिश कीजिएगा सौ अच्छे से हो जाएं, अस्सी नब्बे इस तरह से आप रैंडमली भागिएगा कि फटाक से हो जाए। बाकी जो ज़्यादा कंसेप्चुअल है, ज़्यादा दिमाग लगाना है, उसको दोबारा एक आध घंटे ज़रूर समय निकाल लीजिएगा कि वो हो जाए। बात करेंगे जीएस की, तो जीएस के लिए 25 क्वेश्चन है जिसमें करंट अफेयर पूछेंगे। और जीएस ऐसा नहीं है, आप पंचवर्षीय योजना थोड़ा देख लीजिएगा, उसमें मेरे में तो पूछ दिया था कि पहले पंचवर्षीय योजना में कितना लक्ष्य रखा गया था और कितने प्राप्ति हुई थी, इस तरह से। फिर अकबर के बारे में पूछ पूछा था, और इस तरह से जैसे लूसेंट पढ़ेंगे तो थोड़ा सा कुछ उसमें से क्वेश्चन मिल सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं करंट अफेयर की, तो करंट अफेयर तो मिल सकता है, पढ़ा हुआ आपको मिल सकता है करंट अफेयर। और 25 में यदि मान लीजिए 15 क्वेश्चन आप कर लेते हैं तो अच्छी तैयारी है, उससे ज़्यादा आपको टच करने की ज़रूरत नहीं है। यदि दो ऑप्शन कंफ्यूजन है तो रिस्क ले सकते हैं, otherwise don't touch any question. Reasoning में आपके पास समय है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप कोडिंग डिकोडिंग, जिसमें अल्फ़ाबेटिकल भी देख लीजिएगा और फिगर वाले जो क्वेश्चन आते हैं वो देख लीजिएगा। बाकी ऐसे क्वेश्चन, एक आध क्वेश्चन जो ऐसा कि हर एक चैप्टर से पूछे तो पूछे, नहीं तो जैसे कैलेंडर से नहीं पूछ सक पूछा था, क्लॉक से भी नहीं पूछा था, हो सकता है आगे वाले शिफ्ट में पूछ दे। लेकिन कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन ज़्यादा हैं, अल्फ़ाबेटिकल वाले हैं, और इस तरह से थोड़ा जो टफ वाले होते हैं उनको देख लीजिए। ब्लड रिलेशन में जो दे देता है ए इंटू बी, यानी कि ए बी का पिता है, इस तरह से देगा और उसके बाद उसमें से सीरीज दे के पूछेगा। ये तीन चार क्वेश्चन मुझे मिले थे, आपको भी मिल सकते हैं, तस्वीर वाले भी मिल सकते हैं। और रीजनिंग टाइम टेकन है, लेकिन आप यदि इसके लिए एक घंटे निकालते हैं तो अकॉर्डिंग टू मी आप कम से कम सैंतीस प्लस ही करेंगे, सैंतीस और चालीस के बीच में रहेंगे। पांच क्वेश्चन ऐसे ज़रूर होंगे जो आप लॉजिक शायद बैठा पाएँ, यदि पकड़ में आ गया लॉजिक तो रीजनिंग लॉजिकल है तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज आप स्किप कीजिएगा, क्योंकि उलझिएगा मत, उलझेंगे तो अच्छे क्वेश्चन भी छूट जाएंगे। ये बिल्कुल आप ध्यान दीजिएगा। अंततः ये बात कहना चाहता हूँ, ये बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। रीजनिंग यदि सवाल सॉल्व कर रहे हैं तो पहले रैंडमली ऐसे देखिएगा जो फटाक से आपको लग रहा है कि हाँ ये तो हल हो जाएगा, तुरंत हल कर लीजिएगा। यदि टाइम टेकन है, बड़ा सवाल है, तो बिल्कुल आगे बढ़िएगा, क्योंकि आपके पास समय नहीं है, ठीक है। समय का ही खेल है, यदि आधे घंटे और समय मिलेगा स्टूडेंट को तो और अच्छा प्रदर्शन करेंगे। आपको लग रहा होगा कि तीन घंटा है, बहुत ज़्यादा समय है, कंप्यूटर में ही हालत ख़राब हो जाएगी आपको कंसेप्ट को समझने में और कौन सा आप टिक करें।
इस चीज़ को देखने में, तो इस बात का ध्यान देंगे। समय मेन इंपॉर्टेंट जो है वो है समय। हिंदी कोशिश कीजिएगा कि आधे घंटे में निपट ले, उसके बाद इंग्लिश, उसके बाद आप रीजनिंग, जीएस तो आप कर ही सकते हैं दस मिनट के अंदर ही, उसके अंदर ही हो जाएगा। कंप्यूटर आप स्टार्टिंग में कंप्यूटर क्वेश्चन मिलेंगे तो उसको निपट लीजिएगा अच्छी तरह से आधे घंटे के अंदर ही, ठीक है। तो ये जो है एक बार यदि आपके पास समय है चौबीस के चौबीस पच्चीस छब्बीस जो भी एग्ज़ाम डेट है आपका, इस बीच में यदि एग्ज़ाम है तो आपके पास समय है, थोड़ा देख लीजिए। कंप्यूटर वाला जैसा कि मैंने पोर्शन बताया उसको देख लीजिए, इतना ओवरऑल है, अच्छा कर जाएंगे, बेहतरीन करेंगे, ठीक है। Best of luck, thank you.